नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश। आप सभी का हमारे YouTube channel technical Agrawat पर स्वागत है। दोस्तों, आपने देखा होगा हमारे tv screen पर कभी-कभी कलर के धब्बे नज़र आने लगते हैं, कलर पेज tv screen पर दिखाई देने लगते हैं। तो दोस्तों, ये क्यों आ जाते हैं और कैसे हम इनको रिमूव कर सकते हैं, तो इस video में आपको दिखाने वाला हूं। तो video को एंड तक देखना। तो देखिए, मैं picture, ये देखिए picture में कलर के धब्बे आ रहे हैं और इस प्रकार धब्बे आने से हमारी picture की क्वालिटी ख़राब हो जाती है इस तरह से। तो दोस्तों, इनको रिमूव कैसे करना आगे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये क्यों आ जाते हैं, आने का रीज़न एक है कि जब भी हम राष्ट्र की तरफ या picture screen की तरफ हम कोई मैग्नेट भूलवश इसके पास ले जाते हैं तो ये इस तरह से धब्बे आने लगते हैं, इस तरह से धब्बे आ जाते हैं। मतलब चुंबक tv screen की तरफ हम ले जाते हैं तब ये धब्बे आने लगते हैं। तो इनको रिमूव करने के लिए मेरे पास है ये जेनेक्स का, ये है डिगॉजर, यह है जेनेक्स का। देखिए आप, TV tube degauser colour tube. तो इससे हम इन कलर पेज को रिमूव कर सकते हैं। तो कैसे करते हैं दोस्तों, इसमें क्या है, इसमें इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेट बनता है। एसी वोल्टेज हम इसे देते हैं तब इसमें मैग्नेट बनता है। ये देखिए जेनेक्स का है और इसमें एक स्विच ऊपर की तरफ आप देख पा रहे हैं, ये स्विच लगा हुआ है जिससे दबाते ही इसमें मैग्नेट बन जाती है और इसे ऑफ करते ही मैग्नेट बंद हो जाती है। तो इसकी मदद से हम इसे रिमूव कर सकते हैं और ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा। तो चलिए इसे कलर पेज को हम रिमूव करते हैं। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए रिमूव हो चुके हैं। और इस तरह से हम tv screen पर आने वाले धब्बों को रिमूव कर सकते हैं। और दोस्तों, ऐसा करने के बाद भी अगर हमारी tv screen पर धब्बे बने रहते हैं तो फिर क्या करें, तो मैं आगे बताऊंगा आपको।
तो देखिए अब कलर क्वालिटी सही आ रही है और इसमें चुंबक बनता है तो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मैग्नेट इसमें कैसे बनता है, ये देखिए अलाइनर को ये अपनी तरफ खींचेगा, जो ही मैं इसे ऑन करूँगा, ये देखिए इस तरह से इसमें मैग्नेट बनती है और ऑफ करते ही इसे छोड़ देती है। तो दोस्तों इसकी मदद से हम tv screen पर आने वाले कलर पेज को रिमूव कर सकते हैं। इसके बाद भी दोस्तों ये फॉल्ट बना रहता है तो हमें क्या करना चाहिए, तो ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए बोर्ड है जिसमें आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एक पीटीसी लगा हुआ है। तो पीटीसी ख़राब अगर हो जाता है तब ही ये प्रॉब्लम आती है, तो इसे चेंज कर देना चाहिए तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। और यहाँ पर डिगसिंग कॉइल के वायर लगे रहते हैं, जो कि पिक्चर ट्यूब के चारों तरफ एक वायर आपने देखा होगा। यहाँ पर पीटीसी, ये पीटीसी ख़राब होगा तब भी इस तरह की प्रॉब्लम आती है, बार बार कलर पेज फिर से आ जाते हैं, तो इस पीटीसी को चेंज कर देना चाहिए। और इसके बाद भी ये फॉल्ट बना रहता है तो इस crt, ये पिक्चर ट्यूब के चारों तरफ एक वायर आप देख पा रहे हैं, इस वायर के ख़राब मतलब डिगसिंग कॉइल है ये, इस डिगसिंग कॉइल के ख़राब होने की वजह से भी इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। चारों तरफ आप देख रहे हैं सभी crt में अपने आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से हम tv screen पर आने वाले कलर पेज को आसानी से रिमूव कर सकते हैं। जब भी स्क्रीन के पास कोई मैग्नेट चुंबक हम इसके पास ले जाते हैं तब ये कलर पेज आने लगते हैं। तो इस तरह से हम इसको रिमूव कर सकते हैं। अब देखिए पिक्चर क्वालिटी कितनी अच्छी आ रही है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे आप नए आए तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन को भी दबाना जिससे हमारी सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ।